सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजिए और सब्सक्राइब करने के पाथ जो बेल बटन का आइकन आता है उसको दुबाना ना भूले ताकि आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना कर सके आपने आईब्रोजस फ्оров को यह शरी कर सकते हैं और इस वीडिय में चैनल को के स pagar बहुत mg विडियो मैं आपको बता हुनlike कि आप अपनी आइब्रोज dataset इंड़ कर सके हैं बहुत यह सानी से 3 minute video to dod謀कु तो इसके लिए हमें चाहिए एक कोई भी आईब्रो फिलर कलर आप आईब्रो पैंसल यूज़ कर सकते हैं आप लिप्स्टिक लाइक जो लिप लाइनर यूज़ कर सकते हैं वटेवर यूवांट तो आईब्रो प्लकर चाहिए अलोविरा जेल एंड वीड की वैक स्ट्रिप हमें तो अब है कर रही हैं कि अगले को छीथ खख़ो कर रहे हूं मुझे अच्छी तरह से बैशिए कासरो और यूज़ के नोज़ साहसे फिर में सीधह थरू यूज़ कर सोब्रूँई कर था कि के बरश उयुज़ आईब्रो को मैं टरत खीर तो अपने प्रूँआयप ज्से जो कि आखों का काला गहरा होता है, उसके सेंटर से निकल कर जाए, वहीं हमारे आर्थ की शुरुआत होगी, जहां से, और उसके बाद जहां हमारी आइब्रोज खत्म होनी है, वहां एक पॉइंट ड्रॉव करना है, कुछ इस तरह से, तो यह हमारी गाइड लाइन्स तैयार हैं, तो इसके बाद मैं आइब्रोज को फिल कर रही हूं, मैं उतना ही फिल करूंगी, जितने की मुझे आइब्रोज चाहिए, और एक्स्ट्रा बाल मैं कलर नहीं करूंगी, अरी वारी झाल मैं एक बाल लोब्एशन आइब्रोज कर रही हुछशना ह möglich, कि अंट टूंगी, जितना ही हूं, कि उसके बाद जो यह वीट्स ट्रिप में इंक्टरा पार्थ है उनको मैं काट काट रहे हूं किरौकर यह हमें नहीं चाहिए उसके बाद मैं लाइनसे में चोटे-चोटे पार्च मैं काट उंगी कुछ इस तरह से और harder की तो अभी मैं इन दोनों को अलग कर रही हूँ well within 1,4 अप्सेट से थोड़ी थोड़ी वैकस्ट्रीप है जो खाली है तो एक साइट से मैं काट रही हूँ ताकि मुझे असानी हो रखने में जहां से मुझे पता चले के कहां से मैं शिरुआत कर रही हूँ वैक्स्ट्रिप रखने की और कुछ इस तरह से मैं अपने आइब्रो के उपर जहां मेरे एक्स्ट्रा बाल है वहां मैं लगाऊंगी और थोड़ा प्रेस करूंगी और ऐसे खेंच दूँगी तो अभी देखिए यहां पर काफी एक्स्ट्रा बाल रिमूव हुए है मेरी आइब्रो से वैक्स्ट्रिप से कुछ इस तरह से आइब्रो करने का फाइदा यह होता है कि आपकी शेप बहुत इच्छी निकल कर आती है आइब्रो के और मुझे काफी काफी पसंद है कुछ इस से अपनी आइब्रो से शेप करना मैं काफी समय से ऐसा कर रही हूं आइब्रो में अब सेकिंड आइब्रो को कुछ इस तरह से लगानी है सीधे और बालों को थोड़ा सा प्रेस करना है और ऐसे रिमूव कर देना है अब मैं आपको बताऊंगे कि आप मेरे कौन से एक्स्ट होती है वहां इस स्ट्रिप का स्टार्टिंग पॉइंट रखोंगी मैं फिर से बताते हूं जहां से हमारी आर्क की शिरुवात होती है जहां से हमें लिफ्ट करना है वहां इस स्ट्रिप का स्टार्टिंग पॉइंट रखना है तो कुछ इस तरह से मेरे बाल काफी स्ट्रिप में स्टार्डिंग पॉइंट रखना था आर्क पर इस स्ट्रिप में एंडिंग पॉइंट रखना है स्ट्रिप पर और ऐसे बाल रिमूब कर देने हैं आज यू किन सी बहुती अच्छी शेप क्लीन और स्मूध शेप मेरी आईब्रोज की बनी है इस टाइम तो जो एक्स्टरा बाल है चोटे मोटे जो वेक्सट्रिप में नहीं आते हैं उसको मैं प्लकर से रिमूव कर रही हूं तो एक तो मेरी आईब्रोज शेप हो गई अभी मैं नेक्स्ट भी ऐसा ही करूंगी पहले उपर एक्स्ट्रा बाल जिमोव करूंगी कुछ इस तरह से आप चाहिए तो दोनों स्ट्रिप सेमेंटेनिसली रख सकते हैं इस तरह से और ताकि आपको असानी हो और अच्छे तरह स इस शेप बने आपके आई ब्रोज आपोड्ते ज्यादर लेकर आना थे र्वह तो ओपर भी मैं और जिस तरह मेरे fact अधी प्यां थिक थी नहीं प्याफ। ओके गाइस सो यह देखो कितने बाल निकले हैं तो ओके गाइस सो यह होगे मेरी आईब्रोज शेप अब मैं चोटे मोटे जो बाल रह गए हैं उसको मैं प्लकर से रिमूव करूँगी और या सो सिर्फ दो या तीन मिनट लगते हैं आईब्रोज शेप करने में ऐसे और आईब्रोज के शेप काफी अच्छी बनती है ऐसे है जी केंसी मुझे काफी काफी पसंद है ऐसे अपने आईब्रोज शेप करना मैं काफी सालों से ऐसे कर रही हूँ और मुझे कहीं भी सलोन या पारलल जाने की ज़रूद नहीं बढ़ती तो मैं आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और या सो मैं मिलती हूँ आपको अपनी अगली वीडियो में अगर आप चाहें तो मुझे इंस्टराग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं जिसका नाम है किंदर ब्यूटी अन्डर स्कोर आर मैं सभी लिंक दिस्क्रिप्शन बॉख्स में दे दूँगी और इस वीडियो के सभी precautions भी मैं description box में दे दूँगी उसको पढ़िए और उसके बाद ये वीडियो देखिए तो मैं मिलती हूँ आपको अपनी अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई